Welcome back to the channel guys. आज हम बात करेंगे south America के बारे में। तो शुरू करते हैं। देखिए total number of countries South America में थर्टीन है। कितनी है? थर्टीन। और बात करते हैं इसके एरिया वाइज तो ये जो है फोर्थ लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट, ठीक है, एरिया वाइज जो है ये फोर्थ लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट हो जाएगा। इससे पहले की जो तीन कॉन्टिनेंट है, सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट जो है वो है आपका एशिया, अफ्रीका, नॉर्थ अमेरिका और south America. तो ये जो है चौथा लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है। इस कॉन्टिनेंट का शेप कैसा है? ट्रायंगुलर। कैसा है? चलिए मैं आपको लगे हाथ ग्लोब में भी दिखा देता हूँ। ये तो रहा अपना एशिया कॉन्टिनेंट, सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट। फिर दूसरे नंबर पे अफ्रीका, और फिर इधर आ जाता है नॉर्थ अमेरिका, और ये है south America. अगर आप इसका शेप देखोगे तो ऐसे ट्रायंगुलर फॉर्म में है। इसी कॉन्टिनेंट के अंदर आपको दुनिया का सबसे बड़ा वाटरफॉल मिलेगा और उस वाटरफॉल का नाम है एंजल वाटरफॉल। तो ये क्या है? दुनिया का सबसे हाईएस्ट वाटरफॉल है और ये south America की कौन सी कंट्री में है वो मैं आपको दिखा दूं। तो ये आपको जो है south America दिख रहा है। south America में ये है वेनेजुएला, ठीक है। तो इसी वेनेजुएला कंट्री में ये पड़ता है जो हाईएस्ट वाटरफॉल है, एंजल वाटरफॉल। इसकी हाइट है अप्रॉक्स 979 मीटर्स। कहाँ पड़ता है ये, कौन सी कंट्री में पड़ता है? वेनेजुएला, है ना। चलिए अब बात करते हैं largest river बाय वॉल्यूम, यानी कि ऐसी नदी जिसमें सबसे ज़्यादा अमाउंट ऑफ वाटर रहता है, वो कौन सी नदी है? वो है अमेज़न, अमेज़न रिवर, ठीक है, वो भी south America में ही पड़ती है। अगर हम बात करेंगे लॉन्गेस्ट रिवर, ठीक है, इन शेप साइज लॉन्गेस्ट रिवर कौन सी हो जाएगी? वो है नाइल, हिंदी में बोलते हैं नील नदी। अब बात करते हैं लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज कहाँ का, ऑफ the world, तो वो है एंडीज, एंडीज पर्वतमाला, ठीक है। तो ये सारी विशेषताएं देख रहे हैं आप south America के बारे में, ठीक है। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि जो ड्राइएस्ट प्लेस है, ड्राइएस्ट प्लेस ऑन अर्थ, यानी कि सबसे सूखी जगह इस दुनिया में, इस धरती में, तो वो कौन सी है? वो है अटाकामा डेजर्ट। क्या है? अटाकामा डेजर्ट। और ये अटाकामा डेजर्ट की लोकेशन कहाँ पर है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखिए, ये रहा हमारा south America. south America में ये रहा चीन, चाइले, तो इसके नॉर्थन पोर्शन में है अटाकामा डेजर्ट, ठीक है।
नॉर्दर्न चैप ठीक हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ कि लार्जेस्ट रेन फॉरेस्ट आपने सुना होगा तो ये हो जाएगा अमेजन रेन फॉरेस्ट इसे सेलवाज नाम से भी जानते हैं। इसी South America में हाईएस्ट कैपिटल सिटी भी आती है और वो बोलिविया में है। हाईएस्ट कैपिटल सिटी ठीक है तो ये जो हाईएस्ट कैपिटल सिटी है, ये कहाँ पे पड़ती है, कौन सी कंट्री में? ये पड़ती है बोलीविया में। और उस कैपिटल का नाम है लापाज। ठीक है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ध्यान से देखिए इस नक्शे को, और इसमें आपको यहाँ पे बोलीविया दिख रहा है। थोड़ा जूम करते हैं। ये रहा बोलीविया और ये रही इसकी कैपिटल लापास। तो ये जो है हाईएस्ट कैपिटल सिटी है, ठीक है। दुनिया की सबसे ऊँची नेविगेबल, कॉमर्शियल नेविगेबल लेक कौन सी है? तो ये है लेक टिटिकाका। लेक टिटिकाका, ठीक है। नेविगेबल मतलब दर्शी, मतलब साफ दर्शी एकदम जो होती है ना, नीचे के पत्थर भी एकदम साफ तरीके से दिख जाते हैं। चलिए अब बात करते हैं top five countries by area. तो सबसे पहले हो जाएगी सबसे बड़ी कंट्री South America की ब्राज़ील। ब्राज़ील के बाद आती है अर्जेंटीना। अर्जेंटीना के बाद आती है पेरू। पेरू के बाद आती है कोलंबिया। कोलंबिया के बाद आती है बोलीविया। तो I hope कि आपको ये जो है पांच कंट्री याद हो गई होंगी बाय हार्ट। ठीक है, Brazil, Argentina, Peru, Colombia and Bolivia. ये मैं आपको नक्शे में दिखाता हूँ ग्लोब पे। तो ये रहा ग्लोब, इसमें जो सबसे बड़ी कंट्री है, ठीक है, एरिया वाइज वो हो गई ये ब्राज़ील। ब्राज़ील के बाद मैंने आपको बताया था अर्जेंटीना, वो ये नीचे है अर्जेंटीना। अर्जेंटीना के बाद है पेरू, पेरू ये रही, ठीक है। पेरू के बाद जो आती है वो है कोलंबिया, कोलंबिया ऊपर है। कोलंबिया के बाद जो आती है वो है बोलीविया, बोलीविया ये रही, ठीक है। तो ये जो है ये पांच कंट्रीज आपको बाय हार्ट याद हो जानी चाहिए। सबसे बड़ी है ब्राज़ील, ब्राज़ील के बाद है अर्जेंटीना, ठीक है। अर्जेंटीना कहाँ है? ये नीचे रही। अर्जेंटीना के बाद आती है पेरू, पेरू ये ऊपर है। पेरू के बाद आती है कोलंबिया, कोलंबिया के बाद आती है बोलीविया, ठीक।
अब चलिए मैं आपको इसमें खेल दिखाता हूँ। इसमें बाकी सब कंट्रीज़ तो जो है सी से लगी हुई है। कोलंबिया देख लो, वेनेजुएला देख लो, गियाना देख लो, ठीक है, सूरीनेम देख लो, फ्रेंच गुयाना देख लो, चाहे फिर आप ब्राज़ील देख लो, नीचे उरुग्वे देख लो, अर्जेंटीना देख लो, चील देख लो। तो ये सब कंट्री जो है क्या है, ये सी से एसेस करती है। इसमें से सिर्फ दो कंट्री आपको दिख रही होगी जो कि लैंड लॉक्ड है, वो है बोलीविया और दूसरी है पैराग्वे, ठीक है। बोलीविया और पैराग्वे क्या हो गई, दो ऐसी लैंड लॉक कंट्रीज हो गई South America की। तो ये हो गया लैंडलॉक कंट्रीज बोलीविया, पैराग्वे। अब ऐसी कंट्री जहाँ से इक्वेटर पास करती है, तो वो कंट्री है इक्वेडोर, कोलंबिया और ब्राज़ील। इक्वेडोर, कोलंबिया और ब्राज़ील। तो ये आप देख सकते हो, ये जो है ये इक्वेटर पास हो रही है इक्वेडोर से, फिर कोलंबिया से और फिर यहाँ पे ब्राज़ील से। ये तीन कंट्री है जहाँ से इक्वेटर पास होती है, ठीक है। अगला जो है countries through which Tropic of Capricorn passes. Capricorn का मतलब होता है मकर रेखा। इक्वाडोर का मतलब, इक्वेटर का मतलब होता है, इक्वेटर का मतलब होता है भूमध्य रेखा। तो ये हो जाएंगी कौन कौन सी, यहाँ पे लिखते हैं Chile, Argentina, Chile, Argentina, Paraguay और ब्राज़ील। यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ब्राज़ील एक ऐसी कंट्री है जहाँ से इक्वेटर भी पास होता है और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन भी पास होता है, ठीक है। Brazil is the only country through which both equator and Tropic of Capricorn passes. और एक इम्पॉर्टेंट बात ये भी है ब्राज़ील के बारे में, क्योंकि ब्राज़ील की लोकेशन आप देख सकते हो कितनी बड़ी है। ये देखिए, ये ऊपर से नीचे तक। तो यहाँ पे जो है आपके पास 11 कंट्री जो है अपनी बॉर्डर शेयर करती हैं ब्राज़ील से, और वो 11 कंट्री कौन सी हैं, ठीक है, except Chile and Ecuador, 11 countries share their borders with Brazil, और वो 11 कंट्रीज हैं। For this we have to go in this globe and we will see those 11 countries जहाँ से, जिससे ब्राज़ील अपना बॉर्डर शेयर करती हैं। दो कंट्री तो ये हो गई, सूरीनेम और फ्रेंच गुआना, ये हो गई गियाना 3, वेनेजुएला 4, कोलंबिया 5, ठीक है, पेरू 6, बोलीविया 7, पैराग्वे 8, ठीक है, नीचे है अर्जेंटीना 9, उरुग्वे 10, ठीक।
और <clears throat> हाँ ये हुई एक और कंट्री है और वो है रियो दी जेनेरियो। ये देखिए यहाँ पर है रियो दे जेनेरियो, ठीक है, आइलैंड कंट्री है। तो गाइज़ ये था आज का हमारा टॉपिक South America के बारे में, उसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें। अगर आपको पसंद आई हो, आपको समझ में आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो पे। Thank you for watching this video and bye bye, take care.